हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर 6 ROTATIONAL MOTION की। ओके, और इस ROTATIONAL MOTION में हम JEE2024 मतलब इस साल आए हुए जितने भी क्वेश्चन है सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखेंगे, एनालिसिस देखेंगे। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे पास में टोटल 9 क्वेश्चंस जो हैं फर्स्ट फेज में आ, हर पेपर से आए हुए हैं। तो हम देख रहे हैं ROTATIONAL MOTION का वेटेज जो है वो मॉडरेट है। सबसे ज़्यादा वेटेज अभी तक हमने देखा न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन का, उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस अभी तक आए हुए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, a ring and the solid sphere roll down the same inclined plane without slipping. They start from the rest. The radii of both bodies are identical and the ratio of the kinetic energy is 7 by x, the value of x. तो यहाँ पर सिंपल सा अगर हम कॉन्सेप्ट लगाएँ कि आ, अगर वो सेम इंक्लाइन प्लेन पर रोल डाउन हो रहे हैं, है ना, क्या लिखा है, roll down on the same incline plane without slipping. Okay, तो यहाँ पर अगर हम काइनेटिक एनर्जी की बात करेंगे तो kinetic energy will be equal to the increment in kinetic energy will be equal to decrement in potential energy. तो दोनों में पोटेंशियल एनर्जी का डिक्रीमेंट तो सेम होगा। अगर हम काइनेटिक एनर्जी की बात करें, काइनेटिक एनर्जी किसकी, अगर हम रिंग की बात करें तो, और काइनेटिक एनर्जी अगर हम बात करें सॉलिड स्फीयर की, है ना, अगर हम सॉलिड स्फीयर की बात करें तो दोनों का काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, इक्वल होगा, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी में डिक्रीमेंट इक्वल है। तो यहाँ पर 1 हो जाएगा, मतलब यहाँ पर x का वैल्यू कितना आना चाहिए, 7 आना चाहिए, तो x का वैल्यू यहाँ पर आएगा 7। आप यहाँ पर लॉजिक समझे, लॉजिक में क्या है, पोटेंशियल एनर्जी में डिक्रीमेंट दोनों में सेम होगा। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, बड़ा इजी क्वेश्चन है, छोटा सा लॉजिक लगाकर हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर है, A body of mass 5 kg is moving with uniform speed 3 root 2 meter per second in XY plane. In XY plane along the line Y, Y is equal to X plus 4. The angular momentum of particle moving about, uh, about the origin will be, है ना। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ x axis और y axis consider करें, ये हमारा x axis है और ये हमारा y axis है। ओके, और y is equal to x plus four, मतलब जब x equal to आप 0 पुट करेंगे तो y का वैल्यू 4 है, मतलब वो 4 पर से पास होगा। ओके, और यहाँ पर अगर ये पाथ को हम ड्रॉ करें तो पाथ कुछ ऐसा 45 डिग्री पर होगा। इसका जो स्लोप है, अगर हम इसका y is equal to m x plus c से कंपेयर करें तो m equal to 1 है, है ना, मतलब tan theta is equal to 1 है। इसका जो x axis के साथ में एंगल बनेगा वो कितना बनेगा, 1 बनेगा, है ना, मतलब थीटा इज इक्वल टू कितना होगा, 45 डिग्री होगा, मतलब ये 45 डिग्री होगा। x axis के साथ में एंगल जो होगा वो 45 डिग्री होगा, है ना। तो यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम ओरिजिन के अबाउट निकालना है तो हम क्या करेंगे, हम इसकी वेलोसिटी, ये जो वेलोसिटी है है ना, ये जो वेलोसिटी है v vector, इसका x component अगर देखेंगे तो वो होगा v cos 45 degree. कितना होगा, क्योंकि ये एंगल भी कितना होगा, 45 डिग्री होगा। और ओरिजिन से, ओरिजिन से अगर हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखें तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, 4 मीटर, है ना। तो अगर हम एंगुलर मोमेंटम एल की बात करें तो एम वी आर हम लिखेंगे, है ना। और आर कौन सा होना चाहिए, परपेंडिकुलर डिस्टेंस होना चाहिए। तो एम का वैल्यू कितना है, यहाँ पर 5 है, वी का वैल्यू कितना है, थ्री रूट टू है, और कॉस 45 हमको लिखना पड़ेगा, है ना। और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, 4। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 5 into three that is fifteen root two, और कॉस 45 कितना होता है बताइए, रूट टू होगा इंटू फोर। तो रूट टू से रूट टू यहाँ कैंसिल करो और सिक्सटीन फोर, फोर जा सिक्सटी लिखो, तो सिक्सटी के जी मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, ये आंसर हमारा आएगा। आंसर आएगा यहाँ पर 60, है ना। तो यहाँ पर लॉजिक हमको क्या लगाना था, हमको परपेंडिकुलर डिस्टेंस का मल्टीप्लिकेशन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है, a cylinder is rolling down on inclined plane of inclination 60 degree if its acceleration during the rolling down will be x by root three metre per second square where x, x का वैल्यू हमको फाइंड करना, जी का वैल्यू उन्होंने कहा है कि 10 आप लीजिए। तो यहाँ पर हम इस कॉन्सेप्ट को डायरेक्टली लिख सकते हैं, acceleration of rolling body on inclined plane, है ना। जैसे हमारे पास में कोई इंक्लाइंड प्लेन है जिसका इंक्लिनेशन कितना है, थीटा, जिसका इंक्लिनेशन कितना है, थीटा। तो यहाँ पर हमको एक फ्रिक्शन फोर्स भी कंसिडर करना पड़ेगा, रफ इंक्लाइंड प्लेन होना चाहिए तभी ये रोल करेगा, तभी ये मूव करेगा। तो यहाँ पर हम इसका एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें, वो एक्सेलरेशन जो फ्रिक्शन फोर्स होगा वो उसको रोलिंग प्रोवाइड करेगा। तो एक्सेलरेशन का फार्मूला अगर हम देखें तो लिख सकते हैं M G sine theta divided by M plus I by R square. और आई का यहाँ पर मतलब क्या है, आई का मतलब है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्या मतलब है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, है ना। अच्छा, यहाँ पर अगर हम सिलेंडर, सॉलिड सिलेंडर यहाँ पर कंसिडर करते हैं और सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लिखेंगे M R square by two. कितना लिखेंगे, M R square by two. तो acceleration A M as it is, G as it is, sine sixty degree यहाँ पर हमको लेना है। थीटा कितना है, 60 डिग्री, है ना, divided by M plus M R square divided by two R square लिखेंगे, है ना। यहाँ पर आई का value M R square put कर दिया, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, एम भी कैंसिल हो जाएगा, तो जी और साइन 60 का वैल्यू कितना हो जाएगा, root three by two divided by हमारे पास में डिनोमीटर में आएगा थ्री बाई टू, तो टू से टू यहाँ कैंसिल हो जाएगा, G divided by root three होगा और जी का वैल्यू एक्स है मतलब ten divided by root three. तो यहाँ पर हमारे पास में एक्स का वैल्यू आ रहा है 10, कितना आ रहा है 10, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये लॉजिक स्पेशली आपकी डायरी में लिख सकते हैं, जिसमें हमको लिखना है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का फार्मूला क्या है। यहाँ पर स्क्वायर भी आता है, स्क्वायर हमने नहीं लिखा, स्क्वायर भी आता है, ठीक है। M G sine theta divided by M plus I by R square, ये फार्मूला लिख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पे है, a heavy iron bar of weight 12 kg is having its one end on the ground and other on the shoulder of a man. The rod making angle 60 degree with the horizontal weight, weight experienced by the man is, कितना वो वेट एक्सपीरियंस करेगा। तो यहाँ पर अगर हम इसका डायग्राम बनाकर समझने की कोशिश करें तो यहाँ हमारे पास में ये ग्राउंड है, ओके, ये ग्राउंड है, है ना, और यहाँ पे वो पर्सन ऐसा खड़ा हुआ है, ठीक है, और उसने एक रॉड को ऐसा 60 डिग्री पर उठा के रखा है, ठीक है, 60 डिग्री पर उठा के रखा है। तो ये जो रॉड है इस पर्सन पर एक नॉर्मल एक फोर्स लगाएगा, एक वेट लगाएगा, और वो वेट इसके नॉर्मल रिएक्शन के बराबर होगा, नॉर्मल रिएक्शन के बराबर होगा। यहाँ पर भी एक नॉर्मल रिएक्शन हमारा N2 लगेगा, यहाँ पर एक फ्रिक्शन फोर्स भी अंदर की तरफ लगना है, है ना, तभी वो उस पर रुका रहेगा, और एक mg यहाँ पर लगेगा डाउनवर्ड, ठीक है, mg इसके मिड पॉइंट पर सेंटर ऑफ मास पर डाउनवर्ड लगेगा। अब यहाँ पर एंगल 60 डिग्री है, तो हम क्या करेंगे, बैलेंसिंग ऑफ टॉर्क देखेंगे, हमको n find करना है, ठीक है, तो हम यूज कर रहे हैं बैलेंसिंग, क्या यूज कर रहे हैं, बैलेंसिंग ऑफ टॉर्क। आप देखेंगे बैलेंसिंग ऑफ टॉर्क, जब ROTATIONAL MOTION की हम बात करते हैं तो बैलेंसिंग ऑफ टॉर्क से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, इसका इम्पोर्टेंट बहुत इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो आप इससे रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चन जितने भी जेई में आए हुए हैं, नीट में आए हुए हैं, हमारे एनसीईआरटी में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन दे रखे हैं, और जो भी आपकी प्रैक्टिस शीट है उससे इससे रिलेटेड सारे न्यूमेरिकल आप करना पड़ेंगे आपको, है ना। तो ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी हमने कंसिडर किया है। ओके, यहाँ पर अगर हम यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि अगर हम बात करते हैं angular torque balancing about A, तो ये जो एम जी है ये इसको एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा और एन जो है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा, है ना। ये एन जो है वो इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा और एम जी जो है इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा। तो हम लिखेंगे torque of M G is equal to torque of N अबाउट, अबाउट ए, इस ए पॉइंट के अबाउट हमने टॉर्क यहाँ पर बैलेंस किया है। तो mg का टॉर्क कितना होगा, अब mg को अगर हम यहाँ पर वर्टिकली डाउनवर्ड देखें तो इस ए से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा, इस ए से परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा L by two cos sixty degree होगा ना, L by two cos sixty degree है ना। तो हम लिखेंगे M G into L by two cos sixty degree which is equal to ये जो एन है, अच्छा यहाँ पर, अ, एन वन जो हमने कंसिडर किया है और फ्रिक्शन फोर्स कंसिडर किया है, इनका टॉर्क क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। तो ये जो एन जो कि, अ, इस पर्सन के कारण इस रॉड पे लग रहा है उतना ही वेट इस पर्सन पे लगेगा, है ना, इस रॉड का। तो यहाँ पर एन हमको कैलकुलेट करना है और इससे इस ए से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, ए से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ए से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो एल के बराबर है, लेंथ के बराबर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एन इंटू लेंथ, है ना। तो एन का वैल्यू कैलकुलेट करना है, एल से एल कैंसिल कर देंगे, एन इक्वल टू होगा एम का वैल्यू यहाँ पर 12 है, जी का वैल्यू एक काम करते हैं हम 10 ले लेते हैं और कॉस सिक्सटी वन बाई टू होगा। तो यहाँ से ये कैंसिल होके एन का वैल्यू हमको मिलेगा 60 न्यूटन, है ना। कितना मिलेगा, अच्छा यहाँ पर वेट नहीं, आ, उसका आ, मास कैलकुलेट करना है, है ना। तो यहाँ पर केजी में है ना, इसलिए हमको पता चला कि मास कैलकुलेट करना है, तो यहाँ पर हमको जी नहीं कंसिडर करना है। जो फोर्स है, नॉर्मल रिएक्शन जो आया ना, देखो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ बहुत अच्छे से, नॉर्मल रिएक्शन कितना आया 60 न्यूटन, पर अगर हमको वेट मास कैलकुलेट करना है कि मास कितना आ, उसने मेन के ऊपर लगाया, तो वो होगा 60 बाई टेन, है ना, तो वो हो जाएगा सिक्स न्यूटन, सिक्स के जी। तो आप लिखेंगे यहाँ पर आंसर डी सिक्स के जी, है ना। यहाँ पर अ, अगर वेट की बात करेंगे तो वो 60 होगा और मास की बात करेंगे तो वो होगा सिक्स के जी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर है। क्वेश्चन में गिवन है a uniform rod A B of mass two K G and length thirty centimetre at rest on smooth horizontal surface. यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास में है कि सरफेस क्या है, स्मूथ सरफेस है, और स्मूथ सरफेस होगा तो उस पर कोई फोर्स या कोई टॉर्क नहीं लगेगा। And impulse of force 0.2 newton second is applied at end B. Impulse मतलब, इम्पल्स मतलब change in, uh, momentum, impulse I जो है वो यहाँ पर गिवन है 0.2 न्यूटन सेकेंड। ओके, एक इम्पल्स लगा तो, uh, वो, uh, आगे बोला है उन्होंने time taken by the rod to turn through at right angle will be. Okay, तो यहाँ पर, अ, राइट एंगल, अ, वो 90 डिग्री पर टर्न कितने, अ, टाइम में होगा वो हमको बताना है। और यहाँ पर यूनिफॉर्म मोशन की हम बात करेंगे, uniform circular motion, uniform rotational motion perform करेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे एंगुलर इम्पल्स की। ठीक है, किसकी बात करेंगे, एंगुलर इम्पल्स की।
अगर हम यहाँ पर जो लीनियर इम्पल्स है, ये जो रॉड है, है ना, रॉड है, लीनियर इम्पल्स यहाँ पर हमने आई प्रोवाइड किया तो वो इसको एंगुलर इम्पल्स प्रोवाइड करेगा और ये रॉड ऐसे रोटेट करेगी। तो एंगुलर इम्पल्स जे जो होगा वो आई इंटू, है ना, सेंटर के अबाउट अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो I into L by two होगा, है ना, is equal to M omega, या फिर हम लिख सकते हैं आई ओमेगा लिख सकते हैं, है ना। तो ओमेगा यहाँ से पता चल जाएगा, है ना। आई का वैल्यू कितना है रॉड का सेंटर के अबाउट अगर हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखें तो वो कितना होता है, वो होता है M L square by twelve. कितना होता है, M L square by twelve into omega. तो ओमेगा यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, आई यहाँ पर गिवन है, ये आई जो है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और ये जो आई है इम्पल्स है। तो इस मोमेंट ऑफ इनर्शिया को हम एम आई लिख देते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, है ना, moment of inertia M L square by twelve. तो आई का वैल्यू यहाँ पर पॉइंट टू गिवन है, divided by two is equal to M, M का वैल्यू यहाँ पर टू के जी दे गिवन है, है ना, और एल का वैल्यू थर्टी सेंटीमीटर है, मतलब थर्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड हम लिख देते हैं, divided by twelve into omega का वैल्यू यहाँ से हम फाइंड कर लेंगे, है ना। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये फोर टाइम्स यहाँ पर कैंसिल होगा, सॉरी सिक्स टाइम कैंसिल होगा, और ये थ्री टाइम इसको कैंसिल कर देगा, और ये एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल होगा, थ्री से थ्री भी यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। ओमेगा का वैल्यू हम यहाँ पर देखें तो इधर टेन का मल्टीप्लाई होगा तो ये टू रेडियन पर सेकेंड ओमेगा का वैल्यू आया, है ना। और हम थीटा को लिखेंगे, theta is equal to omega into T. तो थीटा का वैल्यू कितना है, थीटा का वैल्यू है pi by two, ninety degree rotate हुआ है, है ना, और ओमेगा का वैल्यू टू है इंटू टी, तो T is equal to pi by four आया, है ना। पाई बाई फोर मतलब एक्स का वैल्यू फोर आया, पाई बाई फोर सेकेंड, है ना। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, है ना। ये एक लॉजिकल क्वेश्चन हम हमारे कॉन्सेप्चुअल पार्ट में लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में फिर से ROTATIONAL MOTION में एनर्जी कंजर्वेशन से रिलेटेड है। A disc of radius R and mass M rolling horizontally without slipping with speed V, okay, it is then move up incline up an incline smooth surface as shown in figure. तो ये जो वर्ड यहाँ पर यूज किया है स्मूथ सरफेस, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। The maximum height that can disc go up the incline plane, कितना मैक्सिमम हाइट वो एच अटेंड करेगा। तो यहाँ पर केवल ट्रांसलेटरी काइनेटिक एनर्जी ही कंसिडर करना पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ये जो सरफेस है ये स्मूथ सरफेस है। कैसा सरफेस है?
स्मूथ सरफेस है, इसलिए केवल हमको translatory kinetic, rotational kinetic energy में कोई चेंज नहीं होगा। ये सरफेस स्मूथ सरफेस है, तो हम लिखेंगे half M V square is equal to M G H. तो एम से एम यहाँ कैंसिल हो जाएगा, है ना। उन्होंने एच का वैल्यू पूछा है, एच का वैल्यू आ जाएगा V square divided by two G. तो हमारा आंसर आएगा V square divided by two G, that is the fourth answer. Next question फिर से हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर है। Two disc of moment of inertia I one is equal to four K G metre square and I two is equal to two K G metre square about their central axis and normal to the plane, rotating with angular speed 10 radian per second and 4 radian per second respectively, are brought into the contact face to face with their axis of rotation coincide. The loss in kinetic energy of the system in this process is, ठीक है, तो यहाँ पर, अ, काइनेटिक एनर्जी लॉस का आप डायरेक्टली फार्मूला लगा सकते हैं, that is delta K is equal to one by two I one into I two divided by I one plus I two into omega one minus omega two का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर ये डायरेक्ट फार्मूला आप कहाँ से लेकर आए, ये, आ, फार्मूला डायरेक्टली आप यूज़ कर सकते हैं वैसे ही जैसे कि हमने, आ, इन इलास्टिक कोलिजन में एनर्जी लॉस का कॉन्सेप्ट देखा था। तो यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी लॉस होगा one by two, I one का वैल्यू कितना होगा फोर इंटू आई टू का वैल्यू कितना होगा टू, फोर प्लस टू फिर से लिखेंगे हम, है ना, और ओमेगा वन का value ten minus omega two का वैल्यू फोर का होल स्क्वायर। ओके, तो ये हो जाएगा वन बाई टू, यहाँ पर हम लिखेंगे एट डिवाइडेड बाई सिक्स और ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स का स्क्वायर। तो एक सिक्स से एक सिक्स कैंसिल हो जाएगा, है ना, और ये फोर टाइम्स कैंसिल होगा। यहाँ पर हमारे पास में four into six that is twenty four answer होगा। तो ट्वेंटी फोर जूल आप आंसर लिख सकते हैं डायरेक्टली। हम देख सकते हैं हमारे पास वापस से उसी टाइप का क्वेश्चन रिपीटेड आया जो अभी हमने थोड़ी देर पहले सॉल्व किया था। सेवंथ क्वेश्चन जो था वो इसी कॉन्सेप्ट पर था, थोड़ा सा लॉजिकल अलग है। Consider disc of mass five K G, radius two metre, rotating with angular velocity 10 radian per second about an axis perpendicular to the plane of rotation. An identical disc is kept gently over the rotating disc along the same axis. The energy dissipated so that both discs continue to rotate without slipping is joule में हमको बताना है। तो यहाँ पर हम सिंपल सा लॉजिक ये लगा सकते हैं, है ना, कि एनर्जी लॉस का जो फार्मूला है, एनर्जी लॉस का फार्मूला क्या है, वो है वन बाई टू, अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था I one into I two divided by I one plus I two, है ना।
Omega one minus omega two का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर I one is equal to I two है, तो लॉस इन काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा वन बाई टू, ये हो जाएगा आई बाई टू, कितना हो जाएगा आई बाई टू। और ओमेगा वन का वैल्यू यहाँ पर टेन दे रखा है और दूसरा तो रोटेट कर नहीं रहा था, मतलब ओमेगा टू का वैल्यू जीरो हो जाएगा। ओमेगा वन का वैल्यू यहाँ पर टेन रेडियन पर सेकेंड दे रखा है और ओमेगा टू का वैल्यू यहाँ पर जीरो रेडियन पर सेकेंड दे रखा है, है ना। तो हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे। आई यहाँ पर डिस्क है तो I is equal to होगा M R square by two. हम पुट करेंगे चेंज इन काइनेटिक एनर्जी या फिर वही हीट के फॉर्म में डिसिपेट होगी, तो one by I by four M R square by, ये हो जाएगा हमारे पास में I by four into M R square by two into one hundred. Okay, तो इसको हम वन बाई एट लिखेंगे। एम का वैल्यू कितना है, एम का वैल्यू फाइव है, फाइव पुट कर देंगे। आर का वैल्यू कितना है टू, तो यहाँ टू का स्क्वायर हो जाएगा इंटू वन हंड्रेड, है ना। ये यहाँ से ये फोर टू टाइम कैंसिल होगा और ये फिफ्टी टाइम कैंसिल होगा, मतलब टू फिफ्टी आंसर आ जाएगा। आंसर लिखेंगे two fifty, two fifty joule. Answer कितना होगा, two fifty joule. Next question हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर है। क्वेश्चन में गिवन है टू आइडेंटिकल स्फेयर्स, है ना, each of mass two K G and the radii fifty centimetre are fixed at the end of a light rod so that the separation between the centers is 150 centimeter. The moment of inertia of the system about axis perpendicular to the rod and passing through the mid of, uh, midpoint is x divided by 20 kg meter square. Value of x हमको बताना है, तो यहाँ पर हमको पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करना पड़ेगी। हमारे पास में एक स्फेयर है, ओके, और यहाँ एक रॉड से ये कनेक्टेड है और दूसरे एंड पर दूसरा स्फेयर है और मिड पॉइंट, मिड पॉइंट से यहाँ का डिस्टेंस अगर हम देखें तो टोटल डिस्टेंस 150 है, 150 सेंटीमीटर है, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा 75 सेंटीमीटर। ओके, अगर हम एक, एक स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया देखें जिसको I one लिखते हैं तो वो होगा I G plus I G plus M H square, और एच का वैल्यू यहाँ पर कितना है 75 सेंटीमीटर, है ना। 75 सेंटीमीटर एच का वैल्यू यहाँ पर 75 सेंटीमीटर है। मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम लिखेंगे 75 डिवाइडेड बाय 100 मीटर, और जिसको आप थ्री बाई फोर मीटर लिख सकते हैं, ज़्यादा इजी होगा कैलकुलेशन के लिए। तो I one is equal to, अच्छा यहाँ पर आर का वैल्यू अगर हम स्फेयर की बात करें, अगर हम स्फेयर की बात करें तो यहाँ पर उसका मास और आर का वैल्यू 50 सेंटीमीटर दे रखा है। 50 सेंटीमीटर मतलब कि वन बाई टू मीटर, है ना। तो यहाँ पर हम लिखेंगे two by five M R square plus M H square. ये एक स्फीयर का moment of inertia about this mid point होगा और ये एक्सिस इसके परपेंडिकुलर ऐसा और ये सिस्टम ऐसा रोटेट कर रहा है है ना। तो I one कितना होगा, I one is equal to two by five, M का वैल्यू कितना है टू, तो यहाँ पर टू रख देंगे। आर का वैल्यू कितना है वन बाई टू, तो वन बाई टू का होल स्क्वायर प्लस एम का वैल्यू टू और एच का वैल्यू थ्री बाई फोर का होल स्क्वायर। ओके, तो आगे सॉल्व करते हैं, ये कितना हो जाएगा फोर, आ, ये फोर से ये फोर कैंसिल हो जाएगा, मिलेगा हमको वन बाई फाइव प्लस यहाँ पर हो जाएगा two into nine divided by sixteen, इसको कैंसिल करेंगे एट टाइम कैंसिल होगा, एलसीएम लेंगे तो हमको मिलेगा एट प्लस फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा आठ, एट फाइव जा फोर्टी। ओके, तो ये हमको मिलेगा आ, ऐसा समझ लेंगे हम fifty three divided by forty. Okay, तो अगर हम total moment of inertia about this mid point अगर देखें तो वो होगा टू इंटू I one, क्योंकि दो यहाँ पर स्फीयर है तो हम लिखेंगे two into fifty three divided by forty, fifty three divided by forty यहाँ पर हम कैंसिल करेंगे तो हमको मिलेगा फिफ्टी थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेंटी। अगर हम इससे चेक करेंगे तो x का वैल्यू यहाँ पर x equal to हमारा 53 आ रहा है। That is the answer. Next question हमारे पास में आ, हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर है, solid circular disc of mass of 50 kg roll along the horizontal floor so that its center of mass has speed 0.4 meter per second. The absolute value of work done. हम यहाँ पर वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज करेंगे। Work done is equal to change in kinetic energy disc to stop it. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम वर्क डन की बात करेंगे जो हमको कैलकुलेट करना है तो हम लिखेंगे kinetic energy final plus minus kinetic energy initial, है ना। तो वर्क डन जो होगा वो काइनेटिक एनर्जी फाइनल तो जीरो हो जाएगा, माइनस काइनेटिक और फ्रिक्शन का वर्क डन क्या होगा, नेगेटिव होगा, तो माइनस डब्ल्यू लिखेंगे, है ना। यहाँ पर बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि डब्ल्यू के बाद माइनस डब्ल्यू कैसे लिखा है, क्योंकि फ्रिक्शन का वर्क डन नेगेटिव होगा। हम इसको लिख सकते हैं work done by friction will be negative. Minus यहाँ पर हम दोनों काइनेटिक एनर्जी की बात करेंगे, translatory kinetic energy plus rotational kinetic energy half I omega square हम लिखेंगे, है ना। माइनस से माइनस यहाँ कैंसिल हो जाएगा, work done is equal to कितना हो जाएगा one by two M V square plus one by two I, I कितना है, यहाँ पर सर्कुलर डिस्क है तो moment of inertia M R square by two होगा और ओमेगा को we by are आप लिख सकते हैं इसका स्क्वायर, है ना।
यहाँ पर वो अगर उसके ऊपर रोल कर रहा है तो यहाँ omega is equal to V by R होता है, that is the condition for pure rolling. ठीक है, प्योर रोलिंग का यहाँ पर कंडीशन हमने यूज किया है। ठीक है, तो अगर हम इसको आगे देखें तो वो हो जाएगा one by two M V square plus ये कितना हो जाएगा हमारे पास में एम आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, ये हो जाएगा one by four M V square. आगे देखेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास three by four M V square, है ना। तो हम लिखेंगे थ्री बाई फोर, एम का वैल्यू कितना है बताइए, एम का वैल्यू कितना है फिफ्टी, है ना, और वी का वैल्यू कितना है पॉइंट फोर, मतलब फोर बाई टेन, मतलब टू बाई फाइव का होल स्क्वायर। ओके, तो ये फोर से फोर यहाँ कैंसिल हो जाएगा, three into fifty divided by twenty five बचेगा, ये टू, टू टाइम्स यहाँ कैंसिल होगा, आंसर आ जाएगा सिक्स जूल। कितना आ जाएगा सिक्स जूल। ठीक है, next question, consider system is shown, find the moment of inertia about the diagonal. ये जो येलो कलर का डायगोनल हमको दिख रहा है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो सिंपल यहाँ पर ये जो ब्लॉक है हम इसको ए बी सी डी लिखते हैं। तो ये जो बी वाला जो पार्टिकल है और डी वाला पार्टिकल है, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको कंसिडर नहीं करना है क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पर ज़ीरो है। और यहाँ पर अगर हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करें, यहाँ पर अगर हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करें तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस डायगोनल जो होगा उसका हाफ होगा। डायगोनल कितना होगा, इसका डायगोनल होगा ए रूट टू और उसका भी हाफ मतलब ए बाई रूट टू, और ए मतलब कि यहाँ पर ए का वैल्यू टू मीटर गिवन है, है ना। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर हम ए का देखें तो ए का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा एम आर स्क्वायर और आर का value A by root two मतलब M two by root two का होल स्क्वायर, है ना, मतलब M into four divided by two मतलब कि टू एम। ऐसा ही सी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्योंकि वो भी इतने ही डिस्टेंस पे होगा, है ना, ए बाई रूट टू, तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगा वो होगा ए का प्लस सी का, बाकी बी और डी का कितना हो जाएगा, बी का और डी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ लिखेंगे two M plus two M that is four M, और एम का वैल्यू कितना है, एम का वैल्यू वन है, तो फोर इंटू वन, तो आंसर आ जाएगा फोर के जी मीटर स्क्वायर। तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पर हमने ROTATIONAL MOTION से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट देख लिए और अगर आप इनका अच्छे से प्रैक्टिस करते हैं तो डेफिनेटली एक भी क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं है। यहाँ पर अगर हमारे पास जितने पिछले सालों के PYQs जो हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो अवेलेबल है, अगर वही क्वेश्चन हम अच्छे से चैप्टर वाइज देख लेते हैं, वही क्वेश्चन के जो कॉन्सेप्ट है उनका अच्छे से रिवीजन कर लेते हैं, तो ही हमारे लिए सफिशिएंट होगा इस लास्ट मोमेंट पर। Thank you.